हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल reet recipes में। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे मैगी के बहुत ही बढ़िया कटलेट्स, जिसे हम ब्रेड के साथ रेडी करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये maggi cutlets की बिल्कुल नई रेसिपी है, बहुत ही बढ़िया ये टेस्टी बन के रेडी होंगे। तो आप ये मेरी वीडियो एंड तक देखें। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करें और साथ में लगा बेल आइकॉन भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की अपडेट्स आप सबको मिलती रहे। तो चलिए हम पहले मैगी बना लेते हैं। तो मैगी बनाने के लिए ऐसे मैंने एक कढ़ाई ली है जिसमें मैं दो चम्मच ऑयल डालूंगी। तो ये तड़का मैगी बना रही हूँ मैं, आप इसमें अपनी पसंदीदा कोई भी सब्जी डाल सकते हैं। मैं इसमें प्याज, शिमला मिर्च और गाजर डाल रही हूँ। तो जैसे ही फ्रेंड्स तेल थोड़ा गर्म होता है हम इसमें डाल देंगे सबसे पहले प्याज। प्याज को हमने लगभग तीस सेकंड तक पकाना है, ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। जैसे नॉर्मली मैगी आप रेडी करते हो मसाला डाल के, आप उसको वैसे ही रेडी करना है। ये देखिए प्याज भी हमारे थोड़े से पक गए हैं तीस सेकंड तक। अब हम इसमें शिमला मिर्च और गाजर ऐड कर देंगे। तो इनको भी हम थोड़ा चला लेते हैं। इसको भी हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे, लगभग एक मिनट तक इन सारी सब्जियों को पकाएंगे। तो लगभग एक मिनट हो चुका है हमें सब्जियों को चलाते हुए। तो अब हम इसमें ऐड कर देते हैं नमक। तो नमक यहाँ पे मैं वन फोर टीस्पून ही ऐड कर रही हूँ। अगर आपको नमक की नीड नहीं है क्योंकि इसके मसाले में भी नमक होता है तो आप ना डालें। और इसके साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी वन फोर टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे मैं लाल मिर्च सिर्फ वन फोर टीस्पून ही ऐड कर रही हूँ, आप जितना तीखा पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो हम यहाँ पे सिर्फ नमक और लाल मिर्च ही ऐड करेंगे और इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे अपने तड़के के अंदर। तो अब मैं इसमें दो कप पानी ले रही हूँ क्योंकि दो पैकेट है मैगी के, तो मैंने दो कप पानी लिया है। तो पानी मैंने डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे मैगी। तो मैगी को भी मैं ऐसे थोड़ा सा क्रश करके ही डालूंगी क्योंकि मुझे लंबे लंबे नूडल्स चाहिए, तो मैं ऐसे डाल रही हूँ, ऐसे क्रश करके। आप अपने अकॉर्डिंग जैसे भी तोड़ मोड़ के डाल सकते हैं। तो अब हम मैगी के मसाले भी इसमें ऐड कर देते हैं। दोनों पैकेट्स मैंने मसाले के ऐड कर दिए हैं। अब हम इसको अच्छे से चला देते हैं ताकि मसाला भी इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ऐसे सब्जियां डालने से मैगी का फ्लेवर भी बहुत ही बढ़िया आता है और रोल्स के लिए हमारी स्टफिंग भी बहुत ही बढ़िया रेडी होगी। तो ये देखिए मैगी हमारी लगभग रेडी है। अब मैं इसमें एक चम्मच Butter डाल रही हूँ। इससे क्या होता है, हमारे जो नूडल्स होते हैं वो खिले खिले से रहते हैं। तो मैगी हमारी पूरी तरह से रेडी है। अब हम इसको एक प्लेट में शिफ्ट करते हैं और थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो जब तक हमारी मैगी ठंडी होती है तब तक हम अपना मैदे का घोल रेडी कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं एक चम्मच मैदा ले रही हूँ। यहाँ पे एक टेबलस्पून मैदा लिया है और इसमें पानी डाल के हम पतला घोल इसका रेडी कर लेंगे। तो आप थोड़ा थोड़ा पानी करके इसमें ऐड करें क्योंकि इसमें कोई भी लम्स नहीं होना चाहिए और बिल्कुल पतला घोल हमें इसका रेडी करना है।
तो अब हमारा मैदे का पतला घोल रेडी है। ये देखिए, आपने भी इसी कंसिस्टेंसी के साथ ही मैदे का घोल रेडी करना है। तो अब हम ब्रेड ले लेते हैं और इसके कोनों को कट कर लेते हैं। तो आप भी इसी तरीके से बिल्कुल पतले पतले कोने ही इसके कट करें, इस तरीके से। तो आप चाकू या कैंची की मदद से इसके कोने जो है वो कट कर सकते हैं। सारे ब्रेड के हम इसी तरीके से कोने कट कर लेंगे। तो Breads के कोने हमने इस तरीके से कट कर लिए हैं, लेकिन हम इनको फेंकेंगे नहीं, हम इनसे ब्रेड क्रम्स रेडी करेंगे। एक ब्लेंडिंग जार में डाल के आप इनको अच्छे से क्रश कर लें। तो ब्रेड के अंदर ये वाला जो पीस होता है ये थोड़ा हार्ड होता है, इसलिए हम इसके भी ब्रेड क्रम्स रेडी कर लेंगे। तो अब हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, बिल्कुल फाइन पाउडर हमने बना लिया है ब्रेड का और ये ब्रेड क्रम्स हमारे बहुत ही बढ़िया रेडी हो गए हैं। अब हम इसको एक प्लेट में या ट्रे में आप निकाल लीजिए, ये बाद में हमारे काम आएंगे। तो अब हम ब्रेड को भी बेल लेते हैं। जिसके कोने हमने कट किए थे उन पीसेस को हमने इस तरीके से बेल लेना है पतला पतला। आप ब्रेड के सारे पीसेस जिसके आपने कोने कट किए हैं उनको ऐसे ही बेल के रख लें। तो देखिए, मैंने Breads की सारी शीट्स ऐसे रेडी कर लिए हैं। तो अब हम इसमें स्टफिंग डालेंगे मैगी की। तो वो भी हमारी ठंडी हो चुकी है, हम इसमें ऐड करेंगे। सिर्फ एक चम्मच ही हमें स्टफिंग लेनी है, ज़्यादा नहीं लेनी है। तो इस तरीके से हम इसको रोल करना शुरू करेंगे ऐसे। और इसको फिक्स करने के लिए, ब्रेड को फिक्स करने के लिए हम यहाँ पे मैदे वाला पानी लगा देंगे, इससे ये खुलेगा नहीं रोल हमारा। तो ये देखिए, अब हम इसको रोल कर देंगे, अच्छे से फिक्स कर देंगे। ऐसे हमने इसको प्रेस करके हाथों के साथ अच्छे से फिक्स कर देना है। और अब हम इसमें मैदे वाले घोल में इसको थोड़ा सा डिप करेंगे, बिल्कुल हल्का सा हमें डिप करना है, ज़्यादा नहीं, ऐसे सिर्फ। और उसके बाद हम इसको ब्रेड क्रम्स वाली ट्रे में डाल के ऐसे रोल कर देंगे ताकि हर तरफ हमारे ब्रेड क्रम्स जो हैं वो अच्छे से लग जाएं। तो ये देखिए, ब्रेड क्रम्स लग चुके हैं। अब हमने ऐसे नीचे और ऊपर वाली साइड ब्रेड क्रम्स भी लगा लेने हैं। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट हमारा ये रोल ऐसे बन गया है। तो ऐसे इसको एक प्लेट में रख लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से हमें अपने सारे रोल रेडी करने हैं और बाद में इनको एक साथ ही हम फ्राई करेंगे। इस तरीके से आप पानी लगाएं ताकि ये अच्छे से फिक्स हो जाए। आप पानी थोड़ा ज़्यादा भी लगा सकते हैं। और उसके बाद इसको ऐसे डिप कीजिए, फिर ब्रेड क्रम्स के साथ रोल रोल कर दीजिए।
तो ये देखिए एक और हमारा ऐसे रोल रेडी हो गया है। तो ये देखिए मैंने ऐसे सारे रोल रेडी कर लिए हैं। अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो ये देखिए एक कढ़ाई में मैंने तेल को पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था, तो ये गर्म भी हो चुका है। तो अब हम एक एक करके इसमें रोल डाल देंगे। तो आप एक बार में उतने ही रोल डालें जिसको आप इजीली टर्न कर सकें। इनकी साइड जो है आप इजीली टर्न कर सकें, क्योंकि हमें इनको अच्छे से हर तरफ से पकाना है। तो ये देखिए इनके कलर भी चेंज होने शुरू हो गए हैं, क्योंकि तेल हमारा पहले से ही गर्म था। तो बिल्कुल ऐसे ही हमें इनको हर तरफ से पकाना है और अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर देना है। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ एक निकाल के। तो ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट कलर इन्होंने ले लिया है। तो अब हम इनको निकाल लेते हैं एक ट्रे में और ऐसे तेल इनका अच्छे से निकाल लें आप। तो ऐसे हमारे बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी मैगी ब्रेड रोल बन के रेडी हैं। तो अभी मैं आपको इसको एक कट करके भी दिखाती हूँ। तो ये देखिए अंदर से भी कितने बढ़िया हमारे ये रोल बन के रेडी हुए हैं। इन्होंने ऑयल भी बिल्कुल भी ऑब्जॉर्व नहीं किया अंदर से, आप देख सकते हैं। और ये बहुत ही टेस्टी भी बने हैं। तो आप भी इस लॉकडाउन पीरियड में इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, खुद भी खाएं और घर वालों को भी खिलाएं। तो ये बहुत ही स्वादिष्ट रेडी हुए हैं। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो और रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसको Like और शेयर ज़रूर करें, चैनल को Subscribe ज़रूर करें। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Bye bye.